इस वीडियो में हम जानेंगे कि ड्राफ्ट का हिंदी में क्या मतलब है या इसका हिंदी में क्या मीनिंग है तो ड्राफ्ट का देखे मतलब होता है प्रारूप, मसोदा, पहली परती, खाखा, आरेक, रूपरेखा या फिर draft का मतलब होता है सेना में अनिवारी रूप से भरती होना If you are drafted, that means you are ordered to serve in the armed forces या फिर draft का मतलब होता है भेजना, drafted into For example, extra police have been drafted into the town यानि extra police जो है वो कस्बे में भेजी गई है तो draft के 2-3 मतलब होते है पहला मतलब होता है कि when you draft a piece of writing that means you write the first version of it जिसे हम प्रारूप तयार करना या प्रारूप या मसोधा तयार करना बोलते हैं या फिर you are drafted into a place that means वहां भेजा जाना या फिर सेना में अनिवारी रूप से भरती करना तो इसके साथ इस वीडियो में बस इतना ही में पर मेंशें ओुख सेना और में भी बीक्ष में ओुख सेय्वे कि अ कि पूएग